हेलो बच्चों, तो मैं प्रिया राठौर लेकर आ गई हूँ आपके लिए एक नया लेक्चर और आज है हमारा नंबर थर्टीन और वो करने वाले हैं हम चैप्टर नंबर फाइव का, जो कि हमारा चल रहा है और अभी चलता रहेगा, बता दूं आपको, क्योंकि फिर तभी तो कहते हैं कि eleventh is more lengthy than twelfth, तो भाई ये काम तो करना ही पड़ेगा, पर अभी कर लोगे तो ट्वेल्थ में सुखी रहोगे, ठीक है। चलिए आ जाओ। तो लेक्चर फ्लो क्या है? लेक्चर फ्लो वही जो हम कर रहे थे कि हमने शुरू किया था कि हम क्या करने वाले हैं, हम ससीमाक्षी पुष्पक्रम के बारे में पढ़ेंगे और उसके प्रकार पढ़ेंगे। इससे पहले की क्लास में हमने असीमाक्ष पुष्पक्रम, असीमाक्षी वाला और उसके प्रकार पढ़ लिए थे, ठीक है। इसको क्या कहते हैं? साइमोज इन्फ्लोरेंस कहते हैं। चलिए, तो ससीमाक्षी इट मीन्स साइमोज इन्फ्लोरेंस क्या है, तो मैंने आपको वहां पर थोड़ा सा अंतर बता दिया था कि असीमाक्ष का आप ये जो दो तीन पॉइंट है वो आप देखेंगे तो आपको लग पता चल जाएगा कि ये ससीमाक्ष है या असीमाक्ष, और यही अंतर मेन रहेगा। तो अब आप एक बार उसको आ, देख भी लेंगे कि क्या अंतर है और मैं बता भी दूंगी। सबसे पहला क्या है कि साइमोस प्रकार का है क्या, किसको कहते हैं, वो देख लेते हैं। चलिए तो शुरू करते हैं। इस प्रकार के पुष्पक्रम में मुख्य अक्ष पर, ध्यान से सुनना मेरी बात को, आपको अंतर पता चल जाएगा दोनों में। मुख्य अक्ष पर शीर्षस्थ कलिका बनने के कारण इसकी वृद्धि रुक जाती है तथा पार्श्वीय अक्ष जो कि शीर्षस्थ पुष्प के नीचे से निकलते हैं। अगर आपको असीमाक्ष वाला याद आ रहा हो तो वहां पे हमने कहा था कि वृद्धि हमेशा कंटिन्यू रहती है, कभी नहीं रुकती। क्यों नहीं रुकती? क्योंकि वहां पे हमने पढ़ा था कि जो अंतस्थ कलिका होती है, अंतस्थ कक्षस्थ कलिका जिसको हम कहते हैं, वो फ्लावर में नहीं बदलती, पुष्प में नहीं बदलती। यहाँ पे क्या होता है, जो शीर्षस्थ कलिका होती है वो किस में बदल जाती है? फ्लावर में बदल जाती है, पुष्प में बदल जाती है। तो अब इसकी वृद्धि जो है वो रुक गई है। ये तो एक मेन अंतर हो गया रेसिमोज यानी कि असीमाक्ष और सीमाक्ष में। दूसरा, अब यहाँ पे पुष्प लग गया तो इसकी तो क्या हो गई, फाइल से लड़ गई। अब बाकी जो पुष्प लगेंगे वो कहाँ लगेंगे, ब्रांचेस पर। और ब्रांचेस पे भी यही कहानी रहेगी, सभी ब्रांचेस यानी सभी शाखाओं के कोने पर यानी शीर्ष पर पुष्प लग जाएगा, उसकी वृद्धि रुक जाएगी। अब देखो जैसे ये वाली शाखा है, इसको ध्यान से नोटिस करना। मान लो ये वाली शाखा, ये शाखा है, इसके भी क्या हो जाएगा, शीर्षस्थ कलिका पे पुष्प बन जाएगा, ये रुक जाएगी। अब ये भी वृद्धि नहीं करेगा। अब अगर इस पे पुष्प निकलना है तो वो साइड से ही इसके पास ऑप्शन रहेगा।
या मेन ब्रांच से निकलेगा, ठीक है, वृद्धि रुक जाती है। तो यही मेन काम है साइमोस का, रुक जाती है। और पार्श्वीय अक्ष जो कि पुष्प शीर्षस्थ पुष्प के नीचे से निकलता है, और ये भी क्या करेगा, यह पुष्प में समाप्त हो जाती है। इस प्रकार पार्श्वीय अक्ष की वृद्धि भी सीमित हो जाती है। बात समझे, मेरी बात को आपको समझ में आया होगा क्या कि एक तो टर्मिनल पुष्प बन गया तो मेन एक्सिस की वृद्धि भी रुक गई, ठीक है, और टर्मिनल के साथ जो ब्रांच बन रही है उस ब्रांच के भी शीर्षस्थ कलिका पुष्प पे परिवर्तित हो जाएगी, तो इसकी भी वृद्धि रुक जाएगी। अब जो नया पुष्प निकलेगा वो फिर यहां से निकलेगा या फिर इसी ब्रांच की ब्रांच से भी निकल सकता है, लेकिन अब ये वृद्धि नहीं करेगा, ठीक है, तो सबकी वृद्धि रुक जाएगी, मेन वाले की भी रुक जाएगी और पार्श्व वाले की भी रुक जाएगी, दोनों वृद्धियां क्या हो जाएगी, सीमित हो जाएगी, ठीक है। पुष्प की व्यवस्था तलाभिसारी क्रम में होती है। याद करो वो पुरानी बातें, कल के ही लेक्चर में हमने पढ़ा था कि वहां पे हमने एक्रोपिटल मैनर में पढ़ा था, और मैंने कहा था अभी एक और आएगा बेसिपिटल मैनर, यही है वो बेसिपिटल मैनर या बेसिपिटल सक्सेशन भी आप इसको बोलते हैं, तलाभिसारी मैंने वहां पे समझाया था, फिर से समझाऊंगी, चिंता मत करो। में होती है। इस क्रम में पुराने पुष्प शीर्ष की ओर तथा नए पुष्प नीचे की ओर लगते हैं। उसमें क्या था, हमने कहा था अग्राभिसारी, आगे वाला नया, ऐसे याद किया था हमने कि हम लाइन लगाते हैं तो आगे वाले में छोटे बच्चों को खड़ा करते हैं, पीछे बड़े बच्चों को, और जो छोटे हैं ऑब्वियसली वो क्या होंगे, एज में भी कम है, हाइट में भी कम है। तो वहां पे हमने ऐसे याद किया था कि अग्राभिसारी में क्या होगा, पुष्प के आगे वाले, पुष्प क्रम के आगे वाले पुष्प जो हैं वो नए होंगे, छोटे होंगे, और नीचे वाले पुष्प पुराने होंगे। यहाँ पे उल्टा तलाभिसारी, तो तल में, तल का मतलब बेस, तो अगर ये पुष्प है, अगर ये हमारा मुख्य अक्ष है, ठीक है, यहाँ पे जो पुष्प लगेंगे, यहाँ पे तलाभिसारी, तल पे जो पुष्प लगेंगे वो कैसे होंगे, नए होंगे। उल्टा उससे जस्ट तलाभिसारी, तल पर नए, जो वर्ड आ रहा है ना, तल आ रहा है तो तल पर नए, अग्र आ रहा है तो आगे नए, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। उसमें अग्राभिसारी था, आगे नए थे, ये तलाभिसारी है, तल में नए हैं, तो ये पुष्प जो है वो नए हैं, और जो बाद वाले पुष्प हैं वो बड़े भी होंगे और पुराने भी होंगे। और एक तरह से आप ऐसे समझ सकते हैं कि ये कलियां मिलेगी आपको, क्योंकि ये अभी खिली नहीं होंगी, नए पुष्प है, और ये सारे ऊपर वाले पुष्प खिले हुए मिलेंगे। तो जस्ट उससे उल्टा बन रहा है, उल्टा क्रिसमस ट्री बन रहा है, वहां पे क्रिसमस ट्री जैसा बन रहा था। तो तल पे जो होंगे वो कैसे होंगे, नए, ठीक है, और यहाँ पे जो होंगे वो पुराने होंगे।
तो ये उल्टा क्रम बनता है जिसको बेसिपिटल मैनर कहते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई होगी। कल मैंने दोनों ही समझा दिए थे, फिर से समझ। तो एक अंतर ये हो गया, एक ये, एक ये। अब बात करते हैं ससीमाक्ष पुष्पक्रम के प्रकार। भाई प्रकार तो है ही डिफरेंस, जब वही डिफरेंस है तो प्रकार भी डिफरेंस होंगे। और इसका मैं इंग्लिश आपको बता चुकी हूँ, साइमोज है, उसका रेसिमोज था। सबसे पहला इसमें सिंपल से प्रकार है, ज्यादा कोई हेडेक वाली बात ही नहीं है, सिंपल है। एकल शाखी ससीमाक्ष वाला, नाम बता रहा होगा इसका, एकल शाखी मतलब क्या है, सिर्फ एक शाखा है। अब कहाँ शाखा है, ऊपर तो पुष्प लग गया, ऊपर तो कोई शाखा बननी नहीं है, जो भी शाखाएं बन रही है वो कहाँ बन रही है, साइड में। तो क्या कहना चाह रहा है कि अगर मुख्य अक्ष से सिर्फ एक ही शाखा निकलती है, अब एक ही का मतलब क्या है, एक तरफ से है, एक ही तो फिर पौधा ही खत्म हो जाएगा, ठीक है, एक ही तरफ शाखा निकलती है, जिसको हम बोलते हैं यूनिपेरस साइमोस। इसमें मुख्य अक्ष की वृद्धि एक पुष्प बन जाता है जो कि इसका मेन लक्षण है, बन जाने के बाद रुक जाती है तथा एक बार में ही पार्श्व अक्ष उत्पन्न होता है, एक ही पार्श्व अक्ष उत्पन्न होता है, अतः पुष्पवृंत संधिताक्ष हो जाता है। अब ये संधिताक्ष क्या है मैं समझाऊंगी, जिसको इंग्लिश में हम बोलते हैं सिम्पोडियल। सिम्पोडियल का मतलब होता है सारी चीजें एक तरफ, सब कुछ एक जैसा है ना। सिम्पोडियल का मतलब होता है संधिताक्ष, मतलब संधि संधि पर पुष्प लग जाएंगे और पुष्प जो है वो सब एक साथ होते हैं, इसलिए उसको सिम्पोडियल कहते हैं। एक ही तरफ शाखा है, ठीक है, सारी शाखाएं, सारा झुकाव एक ही तरफ, इसीलिए ये पुष्पक्रम दो प्रकार के होते हैं। सबसे पहला कुंडलित रूप यानी कि हेलिकॉइड टाइप का, इसमें सभी पार्श्व शाखाएं अक्ष की ओर ही निकलती है, जिससे पुष्पक्रम कुंडलित रूप बना लेता है। ठीक है, नाम में ही इसका मीनिंग आ रहा है। क्या होगा इसमें, सभी पार्श्व शाखाएं अक्ष के एक ही ओर निकलती है, मतलब अगर ये अक्ष है तो सारी शाखाएं इधर ही निकलेगी, या तो राइट साइड या फिर लेफ्ट साइड। ये राइट साइड निकल रही तो सभी राइट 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 राइट, और लेफ्ट निकल रही तो सभी लेफ्ट लेफ्ट। कैसे, देखो ये है मुख्य अक्ष। अब ये कह रहा है कि ये तो खत्म हो गया, इसका तो फूल बन गया, अब इससे तो वृद्धि होनी नहीं है। जो पार्श्व शाखाएं निकलेंगी वो एक ही साइड निकल रही है। अब वो राइट भी हो सकती है, वो लेफ्ट भी हो सकती है। हम यहाँ पे राइट वाला बना रहे हैं कि पहली शाखा निकली ये, इस पे भी फूल बन गया, ये खत्म हो गई। फिर दूसरी शाखा निकली ये, इस पे भी फूल लग गया, ये भी खत्म हो गई। तीसरी शाखा निकली ये, इस पे भी फूल लग गया, ये भी खत्म हो गई। तो सारी शाखाएं एक ही साइड निकली है, इसीलिए इसको ये कैसा बन जाता है। अब देखो, जब पौधे पर सारे फूल एक ही साइड लगेंगे तो क्या जो शाखा है वो ऐसी झुक नहीं जाएगी? सारा भार इधर आ रहा है, है ना, ये भी फूल इधर, ये भी फूल इधर, ये भी फूल इधर, तो फूल के मारे ये कैसी हो जाती है, झुक जाती है। इसलिए ये कैसे दिखाई देती है, कुंडलित दिखाई देती है। मतलब अगर हम इसको बनाना चाहे, अभी मैं आपको बताऊंगी कैसे।
तो ये क्या हो जाएगा, कुंडलित हो जाएगा। उदाहरण देख लो इसके, मकोय और बिगोनिया कैसी हो जाएगी। अभी मैंने स्ट्रेट बनाई है, अब जरा ध्यान से देखना, ये वाला मेन पुष्प, ठीक है, इधर से भी शाखा, इधर से भी शाखा, इधर से भी शाखा, इधर भार बढ़ा हुआ है इस पर, तो ये सब झुक जाएंगी। बस ये ऐसे कुंडलित हो जाती है, इसीलिए इसको क्या बोल देते हैं, हेलिकॉइड कह देते हैं। और एक ही तरफ लगेगी। अब मान लो इधर नहीं लग के उधर लग रही है, तो सारी उधर लगेगी, तो किधर झुक जाएगा, नेक्स्ट डायरेक्शन में झुक जाएगा। तो इसके उदाहरण क्या है, मकोय और बिगोनिया। देखे होंगे आपने जनरली, कहीं आप अगर गार्डन वार्डन में जाते हैं, कुछ के पूरी डाली ऐसे ही झुकी होती है, ऐसे कुंडलित। अभी फोटो बताती हूँ मैं आपको इसका, ये देखो कैसे ये झुक गया है, सारे भार की वजह से ऐसा ऐसा हो गया है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं कुंडलित टाइप का, ठीक है, एक तरफ झुक जाता है। फिर है स्कॉर्पियन। अब स्कॉर्पियन कैसा होता है, स्कॉर्पियन मतलब बिच्छू, बिच्छू के डंक होते हैं ना, ऐसे दो डंक, तो दो डंक होते हैं तो ये दोनों तरफ लग रही है, ऐसे याद कर सकते हो। हेलिकॉइड में कुंडलित बनाना है, कुंडलित कैसे बनेगा, जब एक ही तरफ शाखा लगेगी तभी तो कुंडलित बनेगा। और इसको कैसे याद कर सकते हैं, बिच्छू, बिच्छू के दो डंक होते हैं, मतलब दोनों तरफ शाखाएं बनेंगी। इसमें पार्श्व अक्ष दोनों पार्श्वों में एकांतर क्रम में निकलते हैं। पार्श्व अक्ष निकल रहे हैं मतलब पुष्प भी लग रहे हैं ना, पार्श्व अक्ष से मतलब पुष्प भी है, ऐसा नहीं सिर्फ शाखाएं शाखाएं लग रही है, सबके शीर्ष पर एक पुष्प लगेगा, क्योंकि ससीमाक्ष का यही है कि शाखाओं के शीर्ष पर भी क्या लग जाता है, पुष्प लग जाता है। इनके टॉप पे ही पुष्प रहता है, साइड में नहीं रहेगा। साइड से तो सिर्फ ब्रांच निकलेगी, उस पर भी पुष्प, फिर ब्रांच निकलेगी, उस पर भी पुष्प निकलेगा, ठीक है। ये है हेलियोट्रोपियम यानी कि रेनेनकुलस। ऐसे धतूरा में भी आप देख सकते हैं, अगर आपके आसपास कहीं धतूरा है, जो मैंने आपको वीडियो में भी दिखाया, आगे भी दिखाऊंगी। धतूरे में क्या होता है, शाखा निकलती है, टॉप पर फ्लावर लग जाता है, खाने कहानी खत्म। फिर दूसरी शाखा निकलती है, टॉप पे फ्लावर, फिर कहानी, कहानी खत्म, ठीक है, ऐसा होता है। ये है रेनेंट्रोपिस। और ये आप याद रखेंगे, सबसे मेन चीज जो मैं आपको कह रही हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है, रेनेनकुलस के मैक्सिमम मेंबर्स जो है वो स्कॉर्पियोड प्रकार का यानी कि वृषि, वृषिको प्रकार का क्या प्रदर्शित करते हैं, पुष्पक्रम प्रदर्शित करते हैं। ये कई एग्जामों में पूछा हुआ है, इसीलिए आपको याद करना है, ठीक है। अब रेनेनकुलस क्या है, कौन कौन इसके मेंबर है, पढ़ेंगे आगे, सब आने वाला है, कहानियां बहुत है अभी। आ, तो चलो इसको मैं आपको ड्रॉ करके बता देती हूँ।
क्या होगा इसमें? अब इसमें देखो ये कह रहा है कि एकांतर क्रम में लग रहा है, तो एकांतर क्रम में दोनों तरह से लग सकते हैं। मान लो ये एक पुष्प क्रम है, मतलब पुष्पी अक्ष, मुख्य पुष्प अक्ष है, इस पे यहाँ पे एक पुष्प लगा, अब मैं पुष्प गोलों के रूप में बना रही हूँ सिर्फ, ठीक है, और एक यहाँ पे लगा, फिर एक यहाँ पे लगा, फिर एक यहाँ पे। तो हम ऐसे लगता है जैसे स्कॉर्पिया, मतलब बिच्छू जो है ना वो ऐसे ऐसे करके चल रहा है, इसलिए इसको बोलते हैं स्कॉर्पियन प्रकार का पुष्पक्रम, ठीक है, वृश्चिक। इस तरह से पुष्प लगे, एक इधर एक इधर एक इधर एक इधर। अब इसमें ऐसा भी लग सकता है, देखो इसमें ये चीज भी आप देख सकते हो। आप सोच रहे होंगे ऐसे क्यों नहीं लग रहा एग्जैक्टली, लेकिन ये हम क्या पढ़ेंगे, डाइकेसियल में पढ़ेंगे, तो ये वाली गलती जो है मत करना। स्कॉर्पियम में अल्टरनेट लगाना है हमें, एकांतरित रूप से लगाना है, अपोजिट नहीं लगाना, ठीक है, इस बात को याद रखना। तो ये भाई मेरी बात जो है आप ध्यान रखेंगे। ये किसमें और आप देख सकते हो, अगर आप कपास में देखना चाहते हो, कपास में वैसे डाइकेसियल भी मिलता है किसी किसी स्पीशीज में, तो इसमें भी देख सकते हो, ठीक है। इस टाइप का जो है आपको ड्रॉ कैसे करने हैं, आप सोच रहे होंगे ऐसे ही ड्रॉ करने हैं आपको, आपके बुक में भी आप देखोगे तो ऐसे ही डायग्राम बने, गोले बना बना के, चाहो तो अच्छा फ्लावर बना दो, आपकी मर्जी है, ठीक है। ये हो गया स्कॉर्पियन प्रकार का। अब बात करते हैं नेक्स्ट, इसको बताऊंगी, चिंता मत करो, छोड़ नहीं रही। डाइकेसियल, इसमें पुष्पी अक्ष के पुष्प में समाप्त हो जाते हैं, ये तो सब में ही करना है, है ना, ये लाइन तो सब में ही ऐड कर देना। होने पर नीचे की पर्वसंधि से दो पार्श्वीय शाखाएं निकलकर पुष्प का निर्माण करती है। डाई, डाई का मतलब दो होता है इंग्लिश वाले में, और युग्म से आप समझ सकते हैं, युग्म का मतलब होता है जोड़ा। अब जोड़े में कौन होगा, जिसके दो होंगे, दो से जोड़ा बनता है ना, तो जिसके दो होंगे वो युग्म में होंगे। अब युग्म में कैसे बताती हूँ आपको, डायंथस और स्टीलीरिया, ठीक है, ये दो इसके एग्जाम्पल है। इसमें क्या होगा, वही जो मैंने अभी बताया, दो युग्म में लगेंगे, मतलब एक फ्लावर इधर, एक फ्लावर इधर, एक फ्लावर इधर, एक फ्लावर इधर, फिर एक इधर और एक इधर, और मेन पे तो लगना ही है, वहां पे शायद मैंने मेन पर नहीं बनाया, उसको बनाइएगा वरना वो फिर साइमोज नहीं रहेगा। हम्म, यहाँ पर आप बना दीजिएगा, ध्यान से छूट जाए कभी, ये चीज कभी गलती मत करना वरना ये रेसिमोज बन जाएगा। साइमोज की क्वालिटी यही है कि इसके मेन अक्ष पे एक टर्मिनल यानी अंतस्थ पुष्प होना चाहिए और साथ में शाखाओं पर भी होना चाहिए, और फिर वो शाखाएं आगे नहीं बढ़ेगी। अब यहाँ पे ऐसे ब्रांचेस जो है वो अपोजिट लग रही है, किसमें, डाइकेसियल में। तो ये हो गया डाइकेसियल, जिसके उदाहरण हमने पढ़े डायंथस और स्टीलेरिया। ये आपको ढूंढने पड़ेंगे प्रकृति में। ये आप सोचोगे इस बार मैं कोई वीडियो नहीं बता रही है ना, एक वीडियो बताऊंगी मैं आपको मल्टीकेशियल का, यानी कि जो है पॉलीकेशियल का, वही बताऊंगी, बाकी आप खुद ढूंढेंगे। क्योंकि देखो कुछ चीज़ों का मैंने कहा सीजन नहीं होता है, अभी कपास मुझे मिला नहीं और ये सब जो है रेननकुलस का भी कोई प्लांट मुझे मिला नहीं, तो वो दिक्कत हो गई है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। सबसे जो एंड है बहुशाखीय यानी कि पॉलीकेशियल। अब देखो ये केशियल हमने तो देखो जैसे मैंने कहा हमारे टीचर ने जो है हमें वो क ही सिखाया है इसको कहना। अब आप कहीं पढ़ोगे जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे बोलेंगे कि मैम गलत बोल रही है, हमको तो चेशियल सिखाया है। तो भाई जैसा जिसका, कई लोग सी एच को च भी बोलते हैं, कई सी एच को क भी, केमिस्ट्री को अब केमिस्ट्री तो बोला नहीं जाता, ठीक है। तो वो अपना अपना है, जैसे जिसको टीचर्स मिले, हमको जो हमारे टीचर्स मिले उन्होंने हमें केसीएल ही सिखाया है, पॉलीकेशियल, ठीक है। और मैंने भी जहाँ तक सुना है पॉलीकेशियल ही सुना है, बाकी आजकल मॉडर्न इंग्लिश में चेशियल भी पढ़ते हैं इसको, ठीक है। हमने तो इतने सालों केसीएल में निकाल दिए। चलो बहुकेशियल, बहुशाखीय यानी कि पॉलीकेशियल, नाम से लग रहा होगा बहुत सारी शाखाएं, पहले एक लगी फिर दो लगी, अब बहुत सारी लग रही है, ठीक है। इसलिए, इसलिए मैंने कहा साइमोज वाला इजी है, ठीक है। इसमें पुष्पी अक्ष के पुष्प में समाप्त होने पर नीचे स्थित पर्वसंधि से एक साथ अनेक शाखाएं निकलकर पुष्प का निर्माण करती है, ठीक है। बहुत सारी शाखाएं निकलेंगी और हर के शीर्ष पर क्या लग जाएगा, पुष्प लग जाएगा। जैसे हेमिलिया और आक, ये तो आप देख ही सकते हैं, ये छत्र पुष्पक्रम जैसा दिखाई देता है। इस बात को मैंने स्पेशली लिखा है क्योंकि आप अगर देखेंगे आंकड़ा, यानी कि आग जो शिवजी को चढ़ाते हैं आंकड़ा, अभी मैंने फोटो भी बताया था, जब आप उसको देखेंगे आपको लगेगा कि अम्बेल टाइप का है, यानी कि पुष्प छत्र टाइप का जो है इन्फ्लुएंस है, लेकिन ये गलती मत करिएगा क्योंकि आप ध्यान से देखेंगे तब आपको पता चलेगा कि वो साइमोज है, क्योंकि उसके मेन एक्सिस पर एक फ्लावर लगा हुआ है। प्लस ये जो शाखाएं हैं, अम्बेल की क्या खासियत थी कि उसकी जो शाखाएं थी वो ऐसे अम्बेल बना रही थी और नीचे वाले स्टॉक लंबे थे, फिर छोटे छोटे थे। यहाँ पे ऐसा नहीं दिखेगा, प्लस आपको हर जगह से मतलब रैंडमली निकले हुए दिखेंगे, कोई एक पॉइंट नहीं रहेगा। तो आग का है, बताती हूँ मैं आपको कैसा होता है। यहाँ पे क्या होगा, वही मेन जो रहेगी वहां से बहुत सारे पुष्प निकल जाएंगे, एक पे तो पुष्प रहेगा ही टर्मिनल पे, और इन पे भी क्या होगा, पुष्प रहेगा। अब ये आपको अम्बेल जैसा लग सकता है, लेकिन ये अम्बेल है नहीं, क्योंकि आप देखेंगे तो ये भी एक छतरी बना रहा है, लेकिन अम्बेल नहीं होता। और इसका उदाहरण क्या है, आंकड़ा यानी ऑर्किड्स जो होते हैं वो इसका उदाहरण है, जिसका फोटो भी मैंने यहाँ पे लगा के दिया है आपको। ये देखो, जो आपको मैं अभी दिखाऊंगी, आप देखेंगे वीडियो में। तो चलिए फटाफट से जल्दी वो जो है आंकड़े वाला वीडियो देखकर आ जाइए, और तब तक जो है मैं क्या कर लेती हूँ, आ रहा हूँ।
ये आंकड़े का फूल है, सभी को पहचान में आ रहा होगा। और इसमें बहुशाखीय यानी कि मल्टीकेसियल या पॉलीकेसियल साइमोज यानी कि बहुशाखीय ससीमाक्ष प्रकार का पुष्पक्रम पाया जा रहा है। और देखिए ये सब जगह से इधर से निकला हुआ है पुष्प, इधर से सभी दिशाओं से जो है पुष्प निकलते हैं, तो फिर हम उसे बहुशाखीय पॉलीकेसियल भी कहते हैं इसको, और मल्टीकेसियल भी कहते हैं। साइमोस प्रकार का जो है ये पुष्पक्रम है आंकड़े में, आँख जिसको हम कहते हैं।
चलिए, तो देखा आपने कि कैसा आंकड़े में पॉलीकेशियल टाइप का इन्फ्लोरेंस हमें मिलता है। अब नेक्स्ट जो है वो देख लेते हैं। ये देखो, ये हेलिकॉइड टाइप का ही है, ठीक है। हेलिकॉइड देखो एक तरफ मुड़ रही है। ये स्कॉर्पियन टाइप का है। अब स्कॉर्पियन में देखो मैंने आपको बताया था कि एक यहाँ पे एक यहाँ पे, लेकिन ये बात मैं पहले बता चुकी हूँ कि या तो नई पर निकलेगी या इस पर भी निकल सकती है, खुद पे भी। तो यहाँ पे वो वाला बताया है कि पहले वाली, फिर उससे दूसरी वाली, फिर उससे दूसरी वाली, फिर उससे दूसरी वाली, फिर उससे दूसरी वाली, है ना। स्टार्टिंग में मैंने आपको बताई थी ना कि नई ब्रांच जो निकलेगी वो एक तो ये निकलेगी, ऐसे भी निकल सकती है, और साथ में यहाँ से भी निकल सकती है। लेकिन यहाँ से भी कैसे निकलेगी, एक ही तरफ निकलेगी और फिर इससे निकलेगी, ठीक है, फिर इससे निकलेगी, फिर इससे, फिर इससे, क्योंकि वृद्धि रुक जाती है। तो ये कुछ ऐसा है। ये कैसे बनाया हुआ है एक बार और देख लो। ये वाला हेलिकॉइड है, ठीक है, स्कॉर्पियन, सॉरी हेलिकॉइड बोल दिया मैंने, स्कॉर्पियन है। ये वाली ब्रांच है, इस पे क्या हुआ, एक और पुष्प लग गया, फिर ये ब्रांच बन गई, इस पे फिर एक और पुष्प बन गया, फिर ये ब्रांच बन गई, इस पे एक और पुष्प बन गया, फिर ये ब्रांच बन गई इस पे। तो अल्टरनेटिव हुआ ना, एकांतरित रूप से ही एक इधर एक इधर एक इधर एक इधर। अब चाहे ऐसे एक इधर एक इधर हो, चाहे मेन वाले पे एक इधर इधर हो, तो है ये कौन सा, स्कॉर्पियन टाइप का। और हेलिकॉइड में मैंने बताया एक ही तरफ लगती है, जिसकी वजह से पुष्प जो है वो पूरा कैसे झुक जाता है, ठीक है। यहाँ का ये दोनों तो हेलिकॉइड ही है, यानी कि कौन से वाले, कुंडलित वाले। आंकड़ा मैंने आपको दिखा दिया, वीडियो भी आपने देख लिया। ये डाइकेसियल है, ये देखिए ये पॉइंट है, इससे एक इधर निकल रहा है और एक इधर निकल रहा है, तो ये डाइकेसियल टाइप का हो गया, द्विशाखीय, ठीक है। ये द्विशाखीय हो गया, ये पॉली मतलब बहुशाखीय। अच्छा, द्विशाखीय को युग्मशाखीय मैंने पहले भी बोल दिया है, वैसे युग्मशाखीय और द्विशाखीय एक ही है, कई बुक में आपको युग्मशाखी की जगह द्विशाखी भी मिल सकता है, है वही बात। और ये जो है ये भी पॉलीकेसियल प्रकार का है, ठीक है।
तो छोटा सा था ये और ख़त्म भी होता है, क्योंकि फिर हम पढ़ने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में स्पेशल टाइप के इन्फ्लोरेंस, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्लास बिल्कुल मिस मत करना। और आई होप आपको काफ़ी कुछ समझ में आ रहा होगा इस चैप्टर में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में स्पेशल टाइप के इन्फ्लोरेंस के साथ।